कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों से एक बार फिर से लोगों में दहशत बढ़ गई है। चार महीने बाद एक दिन में सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमण के मामले ने केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकारों के माथे पर बल ला दिए हैं। दरअसल बीते कुछ हफ्तों में कोविड 19 से जुड़े मामलों की संख्या में तेजी से दर्ज की गई है। इसके साथ ही देश में H three N two virus के मरीजों की भी संख्या बढ़ी है। इसे देखते हुए केंद्र सरकार ने छह राज्यों को माइक्रो लेवल पर स्थिति पर नजर रखने के निर्देश जारी किए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की वेबसाइट के अनुसार भारत में गुरुवार 16 मार्च को एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के सात सौ चौवन नए मामले सामने आए। देश में कुल एक्टिव कोरोना मामलों की संख्या 4623 पर पहुंच गई है। इससे पहले बीते साल 12 नवंबर को कोरोना संक्रमण के सात सौ चौंतीस मामले एक ही दिन में सामने आए थे। कोविड 19 के मामलों में तेजी को लेकर केंद्र सरकार की ओर से छह राज्यों को Alert जारी किया गया है। कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, तमिलनाडु और केरल में लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के मामलों को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जांच, निगरानी और बचाव के उपायों को लेकर निर्देश जारी किए गए। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने बताया कि महाराष्ट्र में बीते एक हफ्ते से संक्रमण के मामले 355 से बढ़कर छह सौ अड़सठ हो गए हैं। गुजरात में कोविड 19 के मामले 105 से बढ़कर दो सौ उनहत्तर और तेलंगाना में 132 से बढ़कर दो सौ सड़सठ, तमिलनाडु में 170 से बढ़कर दो सौ अट्ठावन और केरल में कोरोना वायरस के मामले 434 से बढ़कर पाँच सौ उनहत्तर हो गए हैं। वहीं बात करें कर्नाटक में संक्रमण के मामलों की तो वहीं चार सौ तिरानवे से बढ़कर 604 हो गए हैं। भूषण ने आगे कहा कि राज्य सरकारें फाइव फोल्ड स्ट्रेटजी के तहत test, treat, track, Covid appropriate behave, vaccine की रणनीति का पालन करें। कोरोना संक्रमण के मामलों में महाराष्ट्र भी आगे है। कोरोना की अब तक आई सभी लहरों के दौरान महाराष्ट्र में कोविड 19 के मामले सबसे ज्यादा रहे थे। दरअसल विदेशों में आने वाली ज्यादातर फ्लाइट महाराष्ट्र में ही लैंड करती हैं। इनमें से खाड़ी देशों से आने वाली फ्लाइट सबसे ज्यादा होती है। इसके बाद दिल्ली का नंबर आता है। इसके आधार पर कहा जा सकता है कि कोरोना के नए वेरिएंट के प्रसार में महाराष्ट्र और दिल्ली जैसे राज्य सबसे आगे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने इन छह राज्यों को लिखे एक पत्र में कहा कि कुछ राज्यों में बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं, जो इशारा करता है कि संक्रमण का संभावित स्थानीय प्रसार हो रहा है और इससे बचने के लिए जोखिम आकलन आधारित रुख अपनाया जाना चाहिए। 8 मार्च तक एक साप्ताहिक में कोविड 19 के कुल मामले दो हजार बयासी मामले दर्ज किए गए और 15 मार्च तक ये मामले बढ़कर तीन हजार दो सौ चौसठ हो गए। आपकी क्या राय है इस खबर पर, हमें कमेंट कर कर अपनी राय जरूर दीजिए।